दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में पंचायत प्रतिनिधियों का कार्यकाल नहीं बढ़ेगा। इतिहास में पहली बार वार्ड सदस्य सरपंच मुखिया का काम परामर्श समिति की 16 जून से लागू होगी नई व्यवस्था। जी हां, बिहार सरकार ने पंचायत प्रतिनिधियों के कार्यकाल को न बढ़ाकर गांव की सरकार चलाने के लिए इतिहास में पहली बार परामर्श समिति गठित करने का फैसला किया है। मंगलवार को हुई कैबिनेट की बैठक में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इससे संबंधित प्रस्ताव को पास कर दिया। आपके जानकारी के लिए बता दें कि राज्यपाल के हस्ताक्षर के साथ ही पंचायत प्रतिनिधियों के अधिकार और कर्तव्य उप विकास आयुक्त यानी डीडीसी, प्रखंड विकास अधिकारी, बीडीओ और पंचायत सचिवों के हाथों में चले जाएंगे। लेकिन चुनाव के बाद नए पंचायत प्रतिनिधियों की शक्तियां कायम रहे, इसके मद्देनजर अफसरों को नई योजना लाने का अधिकार नहीं सौंपा जाएगा। इसके अलावा चालू योजनाओं को चलाते रहने लायक ही आर्थिक शक्तियां उन्हें सौंपी जाएगी। अगली सबसे बड़ी खबर, सीबीएसई बारहवीं की परीक्षा हुई रद्द, पीएम मोदी की मीटिंग के बाद लिया गया फैसला। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई अहम बैठक में सीबीएसई और आईसीएसई बारहवीं बोर्ड परीक्षाओं को रद्द कर दिया गया है। कोरोना महामारी के अनिश्चितता भरे माहौल और विभिन्न हितधारकों की राय लेने के बाद यह फैसला लिया गया है कि इस साल कक्षा बारहवीं बोर्ड परीक्षाएं आयोजित नहीं की जाएगी। सीबीएसई अब बारहवीं के छात्रों को रिजल्ट तैयार करने के लिए कदम उठाएगा। यह एक पारदर्शी वैकल्पिक प्रक्रिया के जरिए एक समय सीमा के भीतर होगा। सीबीएसई ने बताया कि पिछले साल की तरह यदि कुछ छात्र परीक्षा देने की इच्छा रखते हैं तो स्थिति अनुकूल होने पर सीबीएसई द्वारा उन्हें ऐसा विकल्प प्रदान किया जाएगा। सरकार के इस फैसले से सीबीएसई कक्षा बारहवीं की परीक्षा देने जा रहे करीब 12 लाख और आईसीएसई के 4 लाख छात्रों को बड़ी राहत मिलेगी। यानी इस साल बारहवीं के करीब 16 लाख छात्र बिना परीक्षा दिए ही पास हो सकेंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार में स्वास्थ्य विभाग में बम्पर बहाली, इस साल होगी तीस हजार नियुक्तियां। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा उन्नीस हजार पदों पर 15 सितंबर तक हर हाल में होगी बहाली। जी हाँ, बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कोरोना की संभावित तीसरी लहर से लड़ने के लिए विभाग के अपर मुख्य सचिव सहित अधिकारियों के साथ हाई लेवल बैठक कर विस्तृत कार्य योजना बनाई है। मंगल पांडे ने इसकी जानकारी देते हुए बताया कि विभाग द्वारा विभिन्न स्तरों पर सघन समीक्षा करते हुए भविष्य के लिए तैयारी की जा रही है। वर्ष 2021-22 में स्वास्थ्य विभाग द्वारा तीस हजार नियुक्तियां विभिन्न पदों पर की जाएगी।
आगे मंत्री पांडे ने बताया कि व्यवस्थाओं को और बेहतर करने के लिए मानव बल की आवश्यकता है। इस क्रम में छह हजार तीन सौ अड़तीस विशेषज्ञ और सामान्य चिकित्सक, बत्तीस सौ सत्तर आयुष चिकित्सक, छियालीस सौ इकहत्तर जीएनएम और बिरानबे सौ तैंतीस एएनएम की नियुक्ति 15 सितंबर 2021 तक कर लेने के निर्देश दिया गया है। साथ ही अलग अलग पदों पर लगभग 7000 नियुक्तियों की प्रक्रिया बिहार तकनीकी सेवा आयोग के माध्यम से पूरी करने का निर्देश भी दिया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में एक बार फिर बैंकों के खुलने के समय में कटौती। लॉकडाउन चार के दौरान सुबह 10 से दोपहर 2 बजे तक ही होगा काम। जी हाँ, कोरोना के हालात को देखते हुए बिहार में बैंकों के खुलने के समय में एक बार फिर की गई है। लॉकडाउन चार के दौरान सुबह 10 बजे से दोपहर 2 बजे तक ही बैंक खुलेंगे। स्टेट लेवल बैंकर्स कमेटी ने सर्कुलर जारी करके यह जानकारी दी है। बताया जा रहा है कि कोरोना की दूसरी लहर के कारण बैंक कर्मी दशहत में है, जिसके कारण यह फैसला लिया गया है। अगली बड़ी खबर, अब बिहार के शहरों में भी चलेगा टीकाकरण एक्सप्रेस, अब घर के पास लगेगा कोरोना का टीका। जी हाँ, बिहार में टीकाकरण की रफ्तार को और गति देने के लिए अब शहरी क्षेत्रों पर भी जोर दिया गया है। प्रदेश में भिक्षुक से लेकर रिक्शा चालक की पहचान कर टीका लगाया जाएगा। राज्य में टीकाकरण को रफ्तार देने के लिए चलाई गई टीका एक्सप्रेस रफ्तार नहीं पकड़ पा रही है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा गांव-गांव टीकाकरण के लिए टीका एक्सप्रेस वैन भेजी गई है, लेकिन अब तक उसके अपेक्षित परिणाम नहीं दिख रहे हैं। ऐसे में स्वास्थ्य विभाग अब शहरी क्षेत्रों में भी टीका अभियान को तेज करने की पहल की है। अब तक की मिली जानकारी के मुताबिक टीकाकरण की गति में सबसे बड़ी बाधा जागरूकता की कमी आई है। यही कारण है कि अब आशा कार्यकर्ताओं और जीविका की महिलाओं को टीका एक्सप्रेस की रफ्तार देने के लिए लगाया जा रहा है। इस बीच शहर में इस अभियान को तेज करने की कोशिश की जा रही है। अगली बड़ी खबर, बिहार में बाढ़ के खतरे की अब पहले मिल जाएगी जानकारी, बहत्तर घंटे पहले मिलेगा अलर्ट। जी हां, इस साल बाढ़ की त्रासदी झेलने वाले बिहार के लिए एक अच्छी खबर है। बिहार में बाढ़ के प्रभाव को कम करने के लिए जल संसाधन विभाग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित अत्याधुनिक तकनीक के साथ अब ड्रोन का भी इस्तेमाल करेगा। ड्रोन का इस्तेमाल बाढ़ के दौरान तटबंधों के रियल टाइम मॉनिटरिंग में किया जाएगा। इस पहल से बहत्तर घंटे पहले ही बाढ़ की जानकारी मिल सकेगी। इस पूरी व्यवस्था में विभाग की संस्था बाढ़ प्रबंधन सुधार सहायता केंद्र स्थित मैथमेटिकल मॉडलिंग सेंटर की महत्वपूर्ण भूमिका रहेगी। यह संस्था आंकड़ों का विश्लेषण कर अगले बहत्तर घंटे की स्थिति का सटीक पूर्वानुमान जारी करेगी। अगली बड़ी खबर, बिहार के पुलिस कर्मियों को मिली चेतावनी, ड्यूटी पर तैनाती के दौरान मोबाइल चलाया तो खैर नहीं। जी हां, बिहार में ड्यूटी पर तैनाती के दौरान मोबाइल चलाने वाले पुलिस कर्मियों और पुलिस अधिकारियों को चेतावनी मिली है। ड्यूटी पर रहने के दौरान अगर बिना वाजिब कारण के मोबाइल चलाया तो फिर खैर नहीं। बड़ी संख्या में पुलिस कर्मियों की ड्यूटी के दौरान सोशल मीडिया पर एक्टिव रहने, गेम खेलने या वीडियो देखने की शिकायत मिलने के बाद यह आदेश जारी किया है। बिहार के पुलिस मुख्यालय की ओर से इस बाबत एक आदेश जारी किया गया है। पुलिस मुख्यालय की ओर से जारी आदेश में कहा गया है कि ड्यूटी के दौरान मोबाइल के बेजा इस्तेमाल पे उनके काम पर गलत असर पड़ रहा है। वीआईपी सुरक्षा, ट्रैफिक व्यवस्था या पुलिस पोस्ट पर ड्यूटी के दौरान पुलिसकर्मियों या अधिकारियों को हमेशा सजग और चौकस रहना होता है। पुलिस मुख्यालय की ओर से जारी आदेश में आगे कहा गया कि ऐसे कई दफे देखने को मिलता है कि ड्यूटी पर रहने के दौरान ही पुलिसकर्मी बेवजह मोबाइल चलाते हैं। साथ ही आदेश में कहा गया है कि सभी पुलिस पदाधिकारी और पुलिसकर्मी अपनी ड्यूटी के दौरान किसी भी तरह का फोन न चलाए, सिर्फ विशेष परिस्थितियों में इसकी इजाजत होगी। ऐसा न करने पर इसे अनुशासनहीनता माना जाएगा और कार्रवाई भी होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में दम तोड़ने लगा है कोरोना। पिछले 24 घंटे में मिले मात्र ग्यारह सौ चौहत्तर नए केस, कुल एक्टिव केस घटकर हुआ 14,250। जी हां, बिहार में कोरोना अब दम तोड़ने लगा है। धीरे धीरे संक्रमण का दर नीचे जाने लगा है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी ताजा आंकड़े के अनुसार पिछले 24 घंटे में पूरे बिहार में कोरोना के ग्यारह सौ चौहत्तर नए केस मिले हैं। इसके साथ ही कुल एक्टिव केसों की संख्या घटकर अब 14,250 रह गया है। लेकिन अभी राजधानी पटना में अन्य जिलों से ज्यादा मरीज मिल रहे हैं। राजधानी पटना में पिछले 24 घंटे में 132 नए केस मिले हैं। कोरोना रिकवरी दर की बात करें तो रिकवरी दर बढ़कर संतानवे दशमलव पच्चीस प्रतिशत तक पहुंच गया है। पिछले 24 घंटे में कुल एक लाख आठ हजार तीन सौ सैंतालीस सैंपल की जांच की गई थी। अब तक कुल छह लाख अठासी हजार चार सौ बासठ मरीज ठीक हुए हैं। अगली बड़ी खबर, पप्पू यादव को लगा बड़ा झटका, जमानत याचिका खारिज, जानिए कब तक जेल में रहेंगे जाप सुप्रीमो। जी हां, बत्तीस साल पुराने किडनैपिंग के मामले में जेल में बंद जाप सुप्रीमो और पूर्व सांसद पप्पू यादव को कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। जिला जज रमेश चंद्र मालवीय के कोर्ट ने पप्पू यादव की जमानत याचिका को खारिज कर दिया है, लिहाजा अभी फिलहाल उन्हें जेल में ही रहना होगा। जमानत याचिका रिजेक्ट होने के बाद जाप के कार्यकर्ताओं को भी झटका लगा है। आपको बता दें कि कोर्ट ने कहा कि यह बत्तीस साल पुराना मामला है, इसीलिए लोअर कोर्ट एक महीने के केस में कमिटमेंट कर सेशन कोर्ट को भेजने का आदेश दिया है। साथ ही न्यायालय ने यह भी कहा कि अगर छह महीने के अंदर केस का निष्पादन नहीं होता है तो फिर से पिटिशनर प्रेस बेल के लिए पिटिशनर फाइल कर सकते हैं। बेल रिजेक्ट होने के बाद पप्पू यादव के वकील ने बताया कि इस मामले में विचार किया जा रहा है, उसके बाद ही आगे की रणनीति पर काम किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, नीतीश सरकार का बड़ा फैसला, 15 जून तक सभी डॉक्टर और मेडिकल स्टाफ की छुट्टियां रद्द। जी हां, बिहार सरकार ने कोरोना महामारी की रोकथाम को लेकर सभी डॉक्टर और स्वास्थ्य कर्मियों की छुट्टी 15 जून तक रद्द कर दी है। स्वास्थ्य विभाग के विशेष कार्य पदाधिकारी एस एस पांडे ने इस बारे में आदेश जारी कर दिया है। यह निर्देश तत्काल प्रभाव में राज्य भर में लागू रहेगा। इसके पूर्व 31 मई तक ही स्वास्थ्य विभाग के सभी डॉक्टर और कर्मियों की छुट्टी रद्द की गई थी।
अगली बड़ी खबर, बिहार में इस दिन से दोबारा शुरू हो जाएगा 18 प्लस उम्र के लोगों का वैक्सीनेशन। हेल्थ मिनिस्टर मंगल पांडे ने किया ऐलान। जी हाँ, बिहार में कोरोना वायरस की रफ्तार थमती हुई नजर आ रही है। इसी बीच राज्य सरकार कोरोना वैक्सीनेशन में तेजी लाने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि अगले दो तीन दिन के भीतर 18 से अधिक उम्र के लोगों को वैक्सीन दी जाएगी। आपको बता दें कि राज्य में वैक्सीन शॉर्टेज की वजह से टीकाकरण पर रोक लगा दिया गया है। मीडिया से बात करते हुए मंगल पांडे ने कहा कि राज्य में दो से तीन दिन में 18 से अधिक उम्र के लोगों को वैक्सीन देने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। अगली बड़ी खबर, पटना वीमेंस कॉलेज में 30 जून तक बढ़ी नामांकन फॉर्म भरने की तिथि, पीयू में इंटर के अंक पर नामांकन। जी हां, पटना वीमेंस कॉलेज में नए सत्र 2021-22 के लिए नामांकन फॉर्म भरने की तिथि बढ़ा दी गई है। कॉलेज प्रशासन ने नोटिस जारी करते हुए बताया कि बीए में नामांकन की अंतिम तिथि 30 मई थी, इसे बढ़ाकर 30 जून कर दिया गया है। कॉलेज की प्राचार्य सिस्टर रश्मि के अनुसार अभी बीए के कुल 2500 फॉर्म भरे गए हैं। कोरोना लॉकडाउन के कारण छात्राओं को फॉर्म भरने में परेशानी नहीं हो, इसलिए डेट को आगे बढ़ा दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस सत्र में छात्राओं के लिए कुल चौदह कोर्स है। इनमें बीए में 600 सीट, बीकॉम में 300, वोकेशनल में 300 और बीएससी में 300 सीट है। फॉर्म भरने के लिए छात्राओं को कॉलेज के वेबसाइट पर जाना होगा। इसमें उन्हें एक हजार रुपये का फॉर्म भरना होगा। अगली बड़ी खबर, पटना के सत्तर गांवों के किसानों को करीब 10 करोड़ की फसल यास से बर्बाद, बिहार सरकार देगी मुआवजा। जी हां, यास तूफान ने भी बिहार के किसानों को बड़ा नुकसान दिया है। अकेले पटना सिटी अनुमंडल अंतर्गत पटना सिटी व फतुहा क्षेत्र के लगभग 12 पंचायतों के 70 गांवों के हजारों एकड़ खेत में लगी प्याज व सब्जी की फसल यास चक्रवात की बारिश और तेज हवा से तबाह हो गई है। इससे सैकड़ों किसानों को लगभग 10 करोड़ रुपए से अधिक का आर्थिक नुकसान हुआ है। इस तबाही का जायजा लेने कृषि विभाग के जिला सहायक निदेशक विजय कुमार पंडित जल्ला क्षेत्र पहुंचे थे। उन्होंने खेतों में घूम घूम कर किसानों से बातचीत करते हुए नुकसान का जायजा लिया। उन्होंने कहा कि पीड़ित किसानों की सूची तैयार कर मुआवजा की राशि तय की जाएगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में अब छात्र पढ़ेंगे जल जीवन हरियाली विश्वविद्यालय के कोर्स में होगा शामिल। जी हां, शिक्षा विभाग लॉकडाउन के बाद कुछ बड़े निर्णय लेने जा रहा है। इसमें सबसे पहला और अहम निर्णय राज्य सरकार के ड्रीम प्रोजेक्ट जल जीवन हरियाली अभियान से जुड़ा होगा। दरअसल प्रदेश के सभी परंपरागत विश्वविद्यालयों के डिग्री कॉलेज के पाठ्यक्रम में जल जीवन हरियाली की विषय वस्तु को शामिल करने की योजना है। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने इस संबंध में उच्च स्तरीय विचार मंथन के बाद इस तैयारी पूरी कर ली है। लॉकडाउन हटने के बाद इस संबंध में औपचारिक घोषणा तय मानी जा रही है।
और अंत की बड़ी खबर, इग्नू सत्रांत परीक्षा के लिए 15 जून तक भरे फॉर्म, असाइनमेंट जमा करने के बाद ही छात्र भरे परीक्षा फॉर्म, परीक्षा की नई तिथि जल्द होगी जारी। जी हाँ, इग्नू की स्वतंत्र परीक्षा जून 2021 के लिए परीक्षा फॉर्म भरने और असाइनमेंट जमा करने की तिथि बढ़कर 15 जून तक कर दी गई है। छात्र असाइनमेंट जमा करने के बाद ही परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं। परीक्षा की नई तिथि जल्द जारी होगी। इग्नू अध्ययन केंद्र पूर्णिया के समन्वय प्रोफेसर गौरीकांत झा ने बताया कि असाइनमेंट जमा करने की अंतिम तिथि को बढ़ाकर 15 जून 2021 तक किया गया है। साथ ही उन्होंने बताया कि पात्रता प्राप्त ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने अब तक स्वतंत्र परीक्षा के लिए सत्रीय कार्य जमा नहीं किया है, वे अपना सत्रीय कार्य ऑनलाइन माध्यम से गूगल फॉर्म द्वारा अथवा ऑफलाइन माध्यम से शिक्षार्थी सहायता केंद्र पर जमा कर दे। ग्रामीण विकास व अनुवाद अध्ययन से जुड़े छात्र अपने प्रोजेक्ट रिपोर्ट भी विश्वविद्यालय के होम पेज www.ignou.ac.in पर online software link project upload dot IGNOU dot A C dot in पर जाकर या इग्नू मुख्यालय क्षेत्रीय केंद्र पर ऑफलाइन माध्यम से जमा कर सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में गांव के लोगों को टीका लगवाने के प्रति जागरूकता के लिए बिहार सरकार को कौन सी रणनीति अपनानी चाहिए? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।